हेलो स्टूडेंट्स, मैं rakesh bishnoi, प्रवक्ता सिविल अभियांत्रिकी, राजकीय polytechnic महाविद्यालय hanumangarh, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल GPC Hanumangarh पर। स्टूडेंट्स, BTER द्वारा प्रायोजित ई लेक्चर सीरीज के पिछले लेक्चर में हमने हाइड्रोकाइनेमेटिक्स के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे हाइड्रोडायनेमिक के बारे में, जहां हम bernoulli इक्वेशन को डेराइव करेंगे। उसके संदर्भ में कुछ तकनीकी परिभाषाएं हैं जिनको हम आज यहाँ जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हाइड्रोडायनेमिक क्या है, द्रव गति की क्या है। हाइड्रोडायनेमिक फ्लूइड मैकेनिक्स की वो ब्रांच है जिसके अंदर हम द्रव की गति का अध्ययन करते हैं। साथ ही साथ ये भी देखते हैं कि वो गति किस कारण से है, उसका भी हम अध्ययन करते हैं। अर्थात कि उस गति को प्रदान करने वाला जो बल है उसके बारे में भी हम अध्ययन करते हैं। bernoulli इक्वेशन के बारे में पढ़ने से पहले हम देखते हैं कुछ बेसिक परिभाषाएं जो हमारी है उसके बारे में। सबसे पहले देखते हैं हम काइनेटिक एनर्जी अर्थात गतिज ऊर्जा। यदि कोई हमारा पिंड या बॉडी या हमारा फ्लूइड जब गति की अवस्था में होता है तब उसके अंदर कुछ ना कुछ ऊर्जा होती है जिसे हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। मान लो कि हमारी कोई बॉडी है जिसका द्रव्यमान m है और वो v वेग से गति कर रही है, तो उसके अंदर जो गतिज ऊर्जा होगी उसका मान होगा हाफ ऑफ mv स्क्वायर। दूसरा है हमारा पोटेंशियल एनर्जी, जिसको हम कहते हैं स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा जो होती है, जब हमारा कोई द्रव या कोई पदार्थ या कोई पिंड हमारा स्थिर अवस्था में रहता है तो उसके अंदर कोई ना कोई ऊर्जा रहती है, उस ऊर्जा को हम कहते हैं स्थितिज ऊर्जा। यदि कोई पदार्थ हमारा स्थिर अवस्था में है तो उसमें कितनी हमारी स्थितिज ऊर्जा है उसका मान होता है एम जी जेड। एम जी होता है हमारा किसी भी पिंड का या पदार्थ का भार, और जेड जो होता है हमने जो भी आधार तल माना है उससे हमारा पिंड किस ऊंचाई पे है उसको हम कहते हैं जेड। लास्ट है हमारा प्रेशर एनर्जी, दाब ऊर्जा। यदि कोई हमारा पिंड या पदार्थ या हम कहें कि हमारा जो तरल है किसी भी आधार तल के ऊपर स्थित है तो वो तरल हमारा उस आधार तल पर एक दाब लगाएगा जो उसके अंदर ऊर्जा के रूप में संरक्षित हो जाएगा, जिसको हम कहते हैं दाब ऊर्जा। दाब ऊर्जा का मान हम साधारणतः वायुमंडलीय दाब से अधिक दाब के लिए यूज करते हैं और इसका गणितीय मान होता है रो जी एच। हमने जब हाइड्रोस्टैटिक पढ़ा था तो हमने किसी भी तल पे दाब की जब गणना की थी तो हमने ये पढ़ा था, उसका फॉर्मूला हमने डेराइव किया था, P इक्वल टू होता है हमारा रो जी एच। जो, जो दाब होता है वो ऊर्जा के रूप में वहां संरक्षित हो जाता है। अब हम उसी ऊर्जा को शीर्ष के रूप में देखेंगे। तो किसी भी ऊर्जा को शीर्ष के रूप में हम देखते हैं तो हम कहते हैं उस ऊर्जा को उसके इकाई भार से जब हम विभाजित करेंगे तो जो हमें ऊर्जा प्राप्त होएगी वो शीर्ष के रूप में प्राप्त होएगी। पहला है हमारा गतिज शीर्ष। किसी भी ऊर्जा का गतिज शीर्ष जो होगा तो हम कहेंगे जो उसकी गतिज ऊर्जा है उसको इकाई भार से हम विभाजित कर दें, तो इकाई भार होता है m इंटू जी, तो जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो होएगा हमारा गतिज शीर्ष। अब हम बात करते हैं स्थितिज शीर्ष के बारे में। स्थितिज शीर्ष जो होता है हमारा वो होता है स्थितिज ऊर्जा को किसी पिंड के इकाई भार से जब हम विभाजित करेंगे तो जो स्थितिज ऊर्जा आएगी वो हमारे को स्थितिज शीर्ष के रूप में प्राप्त हो जाएगी। तो जब हमने स्थितिज ऊर्जा को इकाई भार से विभाजित किया तो हमको स्थितिज ऊर्जा जो है वो स्थितिज शीर्ष के रूप में प्राप्त होगी, जिसका मान है Z। ये जो स्थितिज शीर्ष हमें प्राप्त हुआ है किसी भी आधार तल से पिंड के केंद्र की दूरी होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रेशर हेड, दाब शीर्ष। दाब शीर्ष है कि दाब ऊर्जा को हमने विभाजित कर दिया बाहर से, तो हमारे पास जो दाब शीर्ष आएगा वो होगा P अपॉन में रो जी। ये जितने भी हमारे शीर्ष हैं, गतिज शीर्ष, दाब शीर्ष, स्थिति शीर्ष, ये सारे ऊर्जा का ही रूप हैं, लेकिन ये ऊर्जा जो है हमारी किस फॉर्म में है, शीर्ष के रूप में है। तो किसी भी पिंड का कुल ऊर्जा या जो कुल शीर्ष है वो क्या हो जाएगा, उसके गतिज शीर्ष, दाब शीर्ष और स्थिति शीर्ष का जब हम योग करेंगे तब हमारे को उसका कुल शीर्ष प्राप्त हो जाएगा। तो एक बेसिक इक्वेशन बनती है कुल शीर्ष की, we square upon में two G plus Z plus P upon में रो जी। अब हम बात करते हैं bernoulli समीकरण के बारे में। bernoulli समीकरण क्या कहती है, किसी भी स्टेडी फ्लो के लिए जो कि इनकम्प्रेसिबल और फ्रिक्शनलेस है, मतलब उसने घर्षण को नगण्य माना है और वो कहता है हमारा जो द्रव है वो असंपीड्य है, तो उस फ्लो के लिए टोटल जो ऊर्जा होती है हमारी पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिकल एनर्जी और प्रेशर एनर्जी, उसका जो समीशन है, यदि हमारा flow along the stream line है तो वो कांस्टेंट रहेगा, वो परिवर्तित नहीं होगा। कहता है for an ideal fluid total head of fluid particle remain constant during the steady incompressible flow. तो कहते हैं जो टोटल हेड है along a streamline is constant during a steady flow when compressibility and friction are negligible. तो bernoulli समीकरण क्या कहती है, जो कुल शीर्ष होता है हमारा किसी भी फ्लूइड का वो कांस्टेंट रहता है, वो परिवर्तित नहीं होता है। bernoulli समीकरण को समझने के लिए हम एक टैपरिंग पाइप लेते हैं जिसके अंदर फ्लूइड फ्लो हो रहा है, उसके अंदर हमने दो क्रॉस सेक्शन कट कर लिए, वन वन और टू टू, और हम कहते हैं जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है वो सेक्शन वन से सेक्शन टू की तरफ हो रहा है। यदि सेक्शन फर्स्ट पे डायमीटर डी है और वेलोसिटी we one है और सेक्शन टू पे डायमीटर डी टू और वेलोसिटी V2 है। तो फर्स्ट सेक्शन पे जो कुल ऊर्जा है हमारी वो और जो सेकंड सेक्शन है उस पे जो कुल ऊर्जा है वो दोनों बराबर होएगी। यदि पाइप की सतह पे फ्रिक्शन को हम नगण्य माने और हमारा जो फ्लूइड है वो इनकम्प्रेसिबल हो, तो हम कहेंगे जो हमारा टोटल जो शीर्ष है हमारा वो कांस्टेंट रहेगा। मींस सेक्शन फर्स्ट पे जो कुल शीर्ष है हमारा और सेक्शन टू पे जो कुल शीर्ष है हमारा वो दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। bernoulli समीकरण को समझने के लिए हम अज्यूम करते हैं कोई पाइप है जिसके अंदर हमारा स्टेडी इनकम्प्रेसिबल फ्लो हो रहा है। हम कहें कि, कि जो फ्लो हो रहा है हमारा जो प्रवाह है वो स्ट्रीमलाइन के अनुदिश है। न्यूटन की गति के द्वितीय नियम से हम कहेंगे जो फोर्स है स्ट्रीमलाइन के अलोंग वो इक्वल है मास इनटू एक्सेलरेशन। तो जो बल है हमारा स्ट्रीमलाइन के अलोंग वो है हम कहते हैं एफ एस। जो द्रव प्रवाहित हो रहा है उसका द्रव्यमान हम कहेंगे एम है और उसके जो त्वरण है स्ट्रीमलाइन के अलोंग वो है ए एस। तो त्वरण होता है चेंज इन वेलोसिटी अपॉन में टाइम। तो इसको हमने जब सॉल्व किया तो हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई v dot d v upon में डी एस। तो इसकी जो वैल्यू आ गई हमारे पास वो है v dot d v upon में डी एस। अब हम बात करते हैं जो bernoulli ने अपने समीकरण को डेराइव करने के लिए जो उसने अवधारणाएं दी है उसकी हम बात करते हैं। bernoulli कहता है जो फ्लूइड है वो आइडियल होना चाहिए और इनकम्प्रेसिबल होना चाहिए। आइडियल फ्लूइड है तो मींस जो फ्रिक्शन होता है उसका वो नेग्लिजिबल होता है और फ्लूइड इनकम्प्रेसिबल होता है। Flow is steady, steady flow है मींस समय के साथ उसकी जो प्रॉपर्टीज चेंजेस है वो नहीं होनी चाहिए। Flow is along streamline means जो हमारा फ्लो है वो लैमिनार होना चाहिए। Velocity is uniform across the section and is equal to mean velocity. तो ये कहता है कि हमने कोई क्रॉस सेक्शन यदि कट किया है इसके अंदर तो इस क्रॉस सेक्शन के अलोंग वेग में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। मींस कि जो पाइप है उसकी सरफेसेस पे जो वेलोसिटी है और उसकी जो सेंटर पे वेलोसिटी है वो इक्वल होना चाहिए। ओनली ग्रेविटी और प्रेशर फोर्स आर एक्टिंग. ये कहता है जो ग्रेविटी और प्रेशर फोर्स के अलावा कोई भी दूसरा फोर्स नहीं लगना चाहिए। तो हम बात करें कि जो हमारा फ्लो यदि स्ट्रीमलाइन के अनुदिश हो रहा है तो उस पर कौन-कौन से फोर्स लग रहे हैं। एक फोर्स लग रहा है स्ट्रीमलाइन के अलोंग पी डॉट डी ए, दूसरा फोर्स जो लग रहा है दाब हमारा P plus del P upon में डेल एस इस डायरेक्शन में, और तीसरा फोर्स लग रहा है ये जो हमारा द्रव का पार्टिकल है उसका वेट W जो कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। तो जो कुल फोर्स है हमारा उसको हमने निकाल लिया। अब ये जो हमारे पास जो दो मान आए हैं बल का और त्वरण का, वो हमने पहली इक्वेशन में रख दिया जो कि है F equal to M into A, that is force F mass into acceleration. जब हम पूरी समीकरण को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास एक लास्ट समीकरण आएगी जो कि है del P plus rho g del Z plus rho half of D V square equal to zero, जो कह रही है हमें जो कुल शीर्ष में जो परिवर्तन है उसकी दर है शून्य। अब हम इस पूरी समीकरण को रो से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि हम कहते हैं हमारा फ्लूइड क्या है, इनकम्प्रेसिबल है, तो जो सेम फ्लूइड ही सब जगह परिवर्तित होएगा तो डेल्टा रो जो है वो सेम रहेगा। अब हमें कुल शीर्ष निकालना है तो हम उस समीकरण का समाकलन कर देंगे। तो समाकलन करेंगे तो हमारे पास एक फाइनल समीकरण आएगा जो एज्यूम करता है हमारे को जो फ्लो है वो हमारा क्या होना चाहिए, इनकम्प्रेसिबल हो और स्टेडी फ्लो हो। ये जो समीकरण आई है हमारे पास, इसको यदि हम g से डिवाइड करेंगे तो फाइनल हमारे पास समीकरण आ जाएगी जो कि हमें ये बताएगी कुल ऊर्जा शीर्ष के रूप में है, जो कि हमारी bernoulli इक्वेशन है जो कहती है जो दाब शीर्ष प्लस स्थिति शीर्ष प्लस गति शीर्ष का समीशन जो है, योग जो है वो कांस्टेंट होता है। तो यदि हम कहें कोई भी हमारा जो द्रव का प्रवाह है वो स्टेडी इनकम्प्रेसिबल है और हम कहें जो घर्षण है वो नगण्य है, तो किन्हीं भी दो सेक्शन के बीच में जो कुल शीर्ष का योग है वो समान रहेगा। तो जो सेक्शन फर्स्ट पे शीर्ष कुल शीर्ष बराबर है हमारा सेक्शन टू पे कुल शीर्ष, और यही हमारी जनरल फॉर्म है bernoulli इक्वेशन की। यहाँ इस समीकरण में अलग-अलग जो दाब शीर्ष हैं उनकी हम बात करते हैं। पहला है हमारा स्टैटिक या प्रेशर हेड जो कि है P अपॉन में रो जी। दूसरा है हमारा डायनेमिक या kinetic head जिसको हम कहते हैं गतिज शीर्ष जो कि है we square upon में टू जी। तीसरा है हमारा हाइड्रोस्टैटिक डेटम या ग्रेविटी हेड जो कि है जेड। चौथा है हमारा पीजोमेट्रिक हेड जो कि योग है हमारा प्रेशर हेड और डेटम हेड का। जो हमारी सिंपल पीजोमेट्रिक जो डिवाइस होती है वो हमारा पीजोमेट्रिक हेड को ही कैलकुलेट करता है। लास्ट है हमारा stagnation head जो हमारा स्थिति शीर्ष और डायनेमिक शीर्ष है, जो गति शीर्ष है, उनके योग के बराबर होता है। जो हमारी डिवाइस होती है पिटोट ट्यूब, वो stagnation head या stagnation pressure को ही कैलकुलेट करती है। आइडियल कंडीशन में मानते हुए bernoulli इक्वेशन को डेराइव किया गया है, लेकिन रियल फ्लूइड जो होता है उसके अंदर पाइप फ्लो की कंडीशन में कोई ना कोई फ्रिक्शन वर्क करता है, जिसके कारण उसके जो शीर्ष के अंदर क्षति होती है, जिसे हम कहते हैं शीर्ष क्षति, जिसको हम एच एल के द्वारा डिनोट करते हैं। तो हम कहेंगे यदि हम सेक्शन फर्स्ट से सेक्शन सेकंड की तरफ जब जाएंगे कोई ना कोई शीर्ष क्षति होएगी जो कि बराबर है किसके, एच एल के। तो जो सेक्शन सेकंड के साथ यदि हम शीर्ष क्षति को जोड़ दें तो हमारा फर्स्ट जो सेक्शन है उस पे जो कुल शीर्ष है वो ज्ञात हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये है हमारी बेसिक bernoulli theorem और उसके रिगार्डिंग कुछ बेसिक परिभाषाएं। इसी के साथ ही आज का लेक्चर मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। हमारे अगले लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे फ्लो मेजरमेंट डिवाइस है उनके बारे में। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स। यदि आपको हमारे यूट्यूब लेक्चर पसंद है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी इसको सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।